नमस्कार दोस्तों हमारे शीट उप्चान में आपका स्वागत है मैं सरिता आज आपको बताने जाले कि हाई बीपी और लो बीपी को कैसे कंट्रोल में किया जा सकता है इसके लिए बहुत ही आसान और रामण उचाड़ लेका आई यू आपके लिए कई लोगों को हो सकते इसके बारे में पता भी हो तो भी ऐसे भी कई लोगों के इसके बारे में सही जानकारी नहीं होगी तो उन्हीं लोगों के लिए ये वीडियो है दोस्तो हाई vp और लो vp क्यासी कंट्रोल में क्या ज़र सकता हैं तो आये वीडियो को शुद्व करते हैं दोस्तो यदि आपकी vp लो है तो इसके लिए मैं आपको बता दो कि आपको क्या करना है आपकी बिलो है तो आपको नमक वाला पानी यूज करना हाँ आपने सही सुना नमक वाला पाने तो आप लोग कह रहोगे कि हमें तो इसके बारे में पता है लेकिन आपको इसके बारे में सही जानकारी नहीं होगी आपको कौन सा नमक यूज करना ये बहुत जरूरी है आपने नमक मखवल पानी पीना चाहिए दोस्तों हम साधहान नमक यूच करतें जिससे कहते आयोडीन double opposite- macro उस नमक का सेवं नहीं करना हाँ आपने सही सुना उस नमक का सेवन नहीं करना मार्केट में आयोडेन युक्त ही नमक भीक रहा है बहुत धडले से ये नमक सही नहीं है इसे समुद्री नमक भी बोला जाता है तो आपको लो बीपी को कंट्रोल करने के लिए इस नमक का सेवन नहीं करना तो दोस्तों आपको कौन सा नमक यूज करना है आपको नमक यूज करना है सेंधा नमक कहां आपने सही सुना दोस्तों आपको नमक जो पीपी को समाने बनाने के लिए चाहिए वो है सेंधा नमक जिसे आप बोलते हो ब्रत वाला नमक तो उस नमक का परियोग करना है आपको मा पानी में आदे चम्मट करके उसका उस पानी को पीना है आप दिन में ऐसा तीन बार अर्याब से कट सकते हो और आपको ये पानी गुट गुटthe करके पीटते रहना है सेंधा नमक मिलागे साधान नमक डालोगे आईडे नमक डालेगे तो यह कभी कंट्रोल में नहीं होगी आपनी बीपी इसके लिए बहुत ज़री है कि आप सेंधा नमक का यूज करें दूसरा आपका बीपी हाई है दोस्कों कैसे कंट्रोल में किया जा सकता ह तो दोस्तों आपको करना क्या है एक बाल्टी पानी में आपको इसी से नमक को मिला के इसनान करना है आपको कितना मिलाना है आपको एक बाल्टी पानी में गम से गम 20-30 ग्राम मिला के आपको इसी पानी से नियमित रूप से 15-20 दिन तक इसनान करना है और अगिर आप ऐसा क गण्टॉल में हो जाएगी फिरकभी आपको भी भी हैस नहीं आपको इतना। कि इस व chessy उप्र हिस्थे में नमक वाला पानी डालने याई रपानी नहीं डालना मुझा looking नमक वाला लें गुदह से नीचे के हिस्थे पहें नमक वाले पानी को ख़ली दालना है तो आप इस बात के जरूर धियान रखे कि आपको सिर्के उपर पानी नहीं डालना है नमक वाला आपको करदन से नीचे डालना है नमक वाला पानी और आपको लगातार ऐसा 15 से 20 दिन तकड़ने आप सुब्य की टाइम जब इसनान करते हो तब आपको ऐसा परियोग से नमक डालना है या उससे थोड़ा सा कम भी टालके आप उसका मिक्स करके घुर घुर करके आपको पीना है आप लगातार ऐसे 15 से 20 दिन करते हो तो आपकी जो बीपी लो है यह है वो बिल्कुल समान हो जाएगी तो आप इस दिन उसके को जरूर आजमाई है तो आज की वी आपकी वीड़ी सान एक टेम थानी पाद